Hello friends, welcome to NAMI kA KITCHEN। आज के इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ आलू और कैप्सिकम की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। बनाना तो सभी को आता है, लेकिन आज मेरे स्टाइल से आप बनाकर देखिए, बहुत ही टेस्टी और यमी होता है। सबसे पहले तो मैंने दो बड़े-बड़े आलू को लंबा-लंबा काट लिया था, वेजेस में काट लिया था। इससे क्या होता है ना, वो अच्छे से फ्राई हो जाते हैं और टूटते भी नहीं हैं। दूसरी तरफ मैंने दो कैप्सिकम ले लिया था, इनको भी मैंने लंबे-लंबे जूलियंस में काट लिए थे। बहुत ज़्यादा पतला है, बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखेंगे हम। और ये है एक मीडियम साइज़ का अनियन प्याज, जिसको मैंने बारीक चॉप कर लिया था। तो बाकी मसाले की प्रिपरेशन से पहले हम आलू को चढ़ा देते हैं फ्राई होने के लिए। तो एक कढ़ाई बिठा लीजिए या एक पैन बिठा लीजिए, उसमें ये सरसों तेल से ही बनाइएगा, इससे बहुत टेस्टी होता है। तो जब जैसे ही तेल गर्म हो जाए ना, तो उसमें हम अपने आलू छोड़ देंगे और आलू को हम थोड़ा सा हिलाकर इनको फ्राई होने के लिए कम आंच में छोड़ देंगे। तो ये धीरे-धीरे पकते रहेंगे और दूसरी तरफ हम अपना मसाला का प्रिपरेशन कर लेंगे। तो कम आंच करके इस तरफ आलू को फ्राई होने छोड़ दीजिए। और यहाँ पर मैंने क्या किया, एक खलबत्ता ले लिया। इसमें मैं क्या करूँगी, थोड़ा सा धनिया है ना, साबुत धनिया, उसको मैं थोड़ा सा दरदरा कूट लूँगी। आप चाहे तो जैसे रोटी जिसमें बेलते हैं ना, बेलना, बेलन, चकला बेलन, उस पर भी आप थोड़ा सा इसको रोल करके इसको तोड़ सकते हैं। मतलब इसको आपको ग्राइंड नहीं करना है। तो इससे ना सब्ज़ी में बड़ा ही एक अच्छा टेस्ट आएगा। तो इसको हम निकाल लेंगे एक प्लेट में। और दूसरी तरफ आलू को मत भूल जाइएगा, क्योंकि वहाँ पर हमने गैस पे आलू चढ़ा कर रखा है, वो भी कम आंच में, लेकिन उनको भूलना नहीं है। यहाँ मसाला भी हमको प्रिपेयर करना है, दूसरी तरफ आलू भी, क्योंकि सुबह का ये ब्रेकफास्ट के लिए या अगर टिफ़िन के लिए आप बना रहे हैं ना, तो जल्दीबाजी सभी को लगी रहती है। तो उस टाइम एक तरफ करेंगे काम तो दूसरी तरफ भूल जाएंगे। तो वापस से मैंने एक बार हिलाकर अब मैं यहाँ पर टमाटर की तरफ आ जाती हूँ। तो टमाटर मैंने ले लिए यहाँ पर तीन, और इसको मैं कर लूँगी अच्छे से पेस्ट बना लूँगी। पेस्ट बनाने से क्या होगा ना, तो वो एक इसमें ग्रेवी का भी काम करेगा, साथ ही साथ जो आलू और कैप्सिकम और मसालों को ना एक अच्छा बाइंडिंग दे देगा। तो वापस मैंने टमाटर को काटने के बाद ना फिर से मैंने आलू को एक बार चेक कर लिया। तो ये देखिए आलू पूरे नाइन्टी परसेंट कुक हो चुके थे। तो फिर भी मैं इनको थोड़ा और देर रख दूँगी। और एक टिप ये है कि आलू को आप समान एकदम सेम इक्वल साइज़ में काटिएगा, तो इससे क्या होगा ना, सब एक ही बराबर पकेंगे। देखिए ये थोड़ा बड़ा हो गया था तो ये थोड़ा ज़्यादा टाइम ले रहा था पकने के लिए, तो इसलिए आप कोशिश कीजिए कि आलू को एक ही समान पीसेस में काटिए। और एक टिप ये है कि ये जो अगर छोटे वाले मिक्सर ग्राइंडर जार में आप टमाटर पीसे ना, तो तीन टमाटर कभी भी एक साथ मत पीसिएगा, पूरा किचन आपका साफ़ करने में ही लग जाएगा। तो छोटे ग्राइंडर जार में अगर पीस रहे हैं ना, तो आधा टमाटर पीस लीजिए, एक बार एक टमाटर या डेढ़ टमाटर, फिर दूसरी बार वापस से हम और दूसरा बैच भी पीस लेंगे। तो दो बैच पीसने में जितना टाइम नहीं लगेगा जितना हमको किचन साफ़ करने में लग जाएगा। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। तो आलू यहाँ पर फ्राई हो चुके थे। यहाँ पर मैंने आलू निकाल लिया और इसी गरम तेल में मैं थोड़ा सा हींग डाल दूँगी, चुटकी भर हींग डाल दूँगी, साथ ही साथ थोड़ा अक्खा जीरा, साबुत जीरा डाल दूँगी एक चम्मच करीब। और ये जो हमने धनिया अभी कूटा था ना, उसी को मैं अभी इसमें डाल दूँगी और इसको अच्छे से हिला लूँगी। और हिलाने के बाद साथ ही साथ इसमें मैं प्याज जो हमने काट के रखे थे, प्याज डाल दूँगी। प्याज को हमको बहुत ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, लेकिन थोड़ा तो हमको इसको कच्चापन हटाने के लिए इसको भुनना है। वापस से मैं क्या करूँगी, अभी प्याज को भुनने के लिए गैस का आँच को कम कर दूँगी। और यहाँ पर जो मैंने एक बैच टमाटर पीस लिया है, अब दूसरा बैच टमाटर पीसूँगी। और अगर आपके पास मीडियम वाला जो ग्राइंडर जार है उसमें पीसेंगे तो तीन टमाटर आप डाल सकते हैं एक साथ, लेकिन अगर छोटे वाले ग्राइंडर जार में आप पीस रहे हैं ना तो तीन टमाटर कभी एक साथ मत पीसिएगा। तो क्योंकि मैंने छोटे वाले में चिली फ्लेक्स बनाया था, इसीलिए मैंने इसमें ही टमाटर भी इसी में प्यूरी बना रही हूँ। और दो बार मेरे ये पिस चुके थे तीन टमाटर अच्छे से। सूखे मसाले में मैंने डाल दिया थोड़ा सा हल्दी, कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर थोड़ा सा, साथ ही साथ मैंने थोड़ा सा धनिया पाउडर भी डाल दिया। जब भी आप सूखे मसाले ऐड करें ना, गैस का आंच हमेशा कम ही रखिए, या तो थोड़ा सा पानी छिड़क कर फिर ही डालिएगा। अभी गैस का आंच को वापस से मैंने तेज़ कर दिया है और टमाटर को हमने इसमें डाल दिया है। अब टमाटर को हम अच्छे से पकाएंगे। इनको पकने में कम से कम सात से आठ मिनट लगेगा। देखिए अच्छे से पककर इनका पानी पूरा सूख चुका था। अब हम क्या करेंगे, इसमें हमारे जो कैप्सिकम हमने काट के रखे थे ना, वो इसमें हम डाल देंगे। डालने के बाद इसको अच्छे से हिला लेंगे। तो कैप्सिकम को भी बहुत ज़्यादा मोटा नहीं काटना है, आपको लंबे लंबे काटने हैं। तो और एकदम पूरा ज़्यादा भी नहीं पकाना है, ओवर कुक नहीं करना है, नहीं तो उनका कलर ही हट जाता है। जैसे अभी ग्रीन ग्रीन दिख रहा है ना, आप जितना ज़्यादा कुक करेंगे ढक ढक के, उतना ज़्यादा इसका कलर एकदम लाइट हो जाएगा। अब क्या करेंगे, हम ज़रा सा इसमें पानी डाल देंगे, तो इससे क्या होगा ना, उसमें एक अच्छा बाइंडिंग आ जाएगा। तो ये डाल दिया मैंने ज़रा सा कसूरी मेथी और ये है अमचूर पाउडर। और अभी मैं डालूँगी इसमें स्वाद अनुसार नमक और चिली फ्लेक्स। तो चिली फ्लेक्स को आप घर में भी बना सकते हैं और ख़रीदा हुआ भी इसमें डाल सकते हैं। तो ये सब्ज़ी में और जान डाल देगा आपका। जब भी आप कैप्सिकम की सब्ज़ी बना रहे हैं ना, आलू की सूखी सब्ज़ी, तो अमचूर पाउडर ज़रूर डालिएगा थोड़ा सा, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और स्वाद अनुसार नमक और धनिया तो आप पूछिए मत, जितना आप डालना चाहे डालिए, ये तो और सब्ज़ी में टेस्ट बढ़ा देता है। तो इसी वक्त मैंने सब कुछ डालने के बाद इनको अच्छे से हिला लूँगी। हिलाने के बाद ही मैं इनमें जो आलू हमने फ्राई करके रखे थे ना, वो भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अब इन सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। दो मिनट तक इनको अच्छे से हम सबको मिक्स कर लेंगे। और ये सब्ज़ी आप यकीन मानिए इतना टेस्टी होता है और बहुत झटपट झटपट भी बन जाता है। तो अक्सर मम्मी लोग क्या करते हैं ना, बच्चों को टिफ़िन में यही पराठों के साथ या रोटी के साथ टिफ़िन में देते हैं। तो ये ज़रा सा मैंने अदरक ऊपर से दे दिया, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है और हेल्थ के लिए भी अच्छा है। ठंडियों में थोड़ा अदरक खाना तो बहुत अच्छा होता है हेल्थ के लिए।
तो आप भी इसको अपने घर में ज़रूर बनाइएगा। बच्चे अक्सर सूखी सब्ज़ी ले जाना पसंद करते हैं टिफ़िन में, क्योंकि अगर आप थोड़ा रसेदार सब्ज़ी दे देना तो बच्चे हाथ लगाकर खाना बिल्कुल पसंद नहीं करते, या तो वो स्पून से खाना पसंद करते हैं क्योंकि उनको हाथ धोने के लिए बहुत ही आलस लगता है। तो कोशिश कीजिए जैसे ये सूखी सब्ज़ी आपने बनाया तो पराठे के बीच में या रोटी के बीच में आप रोल करके उनको दे दीजिए टिफ़िन में। तो बस बातों ही बातों में हमारा सब्ज़ी बनकर बिल्कुल रेडी था। आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिएगा और अपना रिव्यू मेरे कमेंट बॉक्स में आकर ज़रूर दीजिएगा। Thanks for watching my video.